स्टोनलेस डोमेस्टिक flourmill में हमारे पास चार अलग मॉडल है और इसकी प्राइस में डिफरेंस क्यों है वो हम इस वीडियो में आगे देखेंगे। मशीन की और जानकारी के लिए आप हमारा चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करें। यह है रेगुलर मॉडल, यह है मेम्ब्रेन मॉडल, यह है membrane with door and top model और यह है एचडी मॉडल। ये चारों मॉडल में बेसिक डिफरेंस है उसके लुक का, मतलब उसका जो कैबिनेट है वुडन का, उसके मैन्युफैक्चरिंग में ही डिफरेंस है। बाकी इंटरनल जो स्ट्रक्चर है जैसे कि मोटर, चैम्बर, स्क्रीन, कटर, उसमें कोई भी फ़र्क नहीं है। बाकी सब एसेसरीज, सब चीज़ें सेम है। तो आइए देखते हैं कि कैबिनेट के आउटर लुक और इनर लुक में क्या डिफरेंस है। जो आउटर लुक है उसका डोर और टॉप उसकी बनावट में फ़र्क है। सबसे पहला मॉडल है रेगुलर मॉडल। रेगुलर मॉडल का डोर और टॉप दोनों प्रीलैम होता है। प्रीलैम का मतलब है prelamination. Wooden sheet manufacturing company ही हमें इसके ऊपर प्रीलैमिनेशन करके देती है। जो अलग-अलग डिज़ाइन, अलग-अलग कलर है वो हमें manufacturing company के पास से मिलते हैं और वही हमें आपको बना के देने होते हैं। दूसरा और तीसरा मॉडल जो हमारा मेम्ब्रेन का है, मेम्ब्रेन एक ऐसा मटेरियल है जिसकी इलास्टिसिटी और उसकी स्ट्रेंथ बहुत ही अच्छी होती है। मेम्ब्रेन को मशीन प्रोसेस से वुडन के डोर के ऊपर लगाया जाता है। इस मशीन में मेम्ब्रेन को हीट किया जाता है और एडेसिव से वुडन के डोर के ऊपर लगाया जाता है, जिसके उसकी सभी एज, सभी कॉर्नर, सभी जगह ऐसे लग जाता है जैसे कि वो एक यूनिबॉडी लगता है। ये मशीन प्रोसेस और मेम्ब्रेन दोनों चीज़ एक्सपेंसिव होती है, इसीलिए ये मॉडल महंगा है। स्टोनलेस का हमारा दूसरा मॉडल है जिसका डोर मेम्ब्रेन का है लेकिन टॉप है वो प्रीलैम का है। और तीसरा मॉडल है वो उसका डोर और टॉप दोनों ही मेम्ब्रेन से बना है। मेम्ब्रेन के दोनों मॉडल के बारे में हमने आउटर बॉडी के डिफरेंस क्या है वो हमने बता दिए। आइए देखते हैं इंटरनल स्ट्रक्चर में क्या फ़र्क है। हमारा दूसरा मॉडल जो मेम्ब्रेन है उसका टॉप है वो प्रीलैम है, लेकिन उसका अंदर का जो होपर है उसके सराउंडिंग एरिया, उसकी आसपास के जो एरिया है वो एसएस का है। और मेम्ब्रेन डोर खोलते ही जो सामने फ्लोर कंटेनर के बेस का जो एरिया है वो भी एसएस का रहता है। लेकिन तीसरे मॉडल में जो होपर के सराउंडिंग एरिया और फ्लोर कंटेनर का जो बेस का एरिया है वहाँ पे एसएस नहीं होता है, लेकिन उसकी जगह टॉप है वो मेम्ब्रेन है। जैसे हमने पहले भी बताया कि मेम्ब्रेन एक एक्सपेंसिव चीज़ है, उसकी वजह से ही उसका प्राइस बहुत ही हाई हो जाता है। मेम्ब्रेन डोर बनाने वाली कंपनीज बहुत सारी हैं क्योंकि वो इजीली अवेलेबल भी हो जाता है मार्केट में। हमने जो चौथा मॉडल बनाया है जो है एचडी मॉडल, उसका मैन्युफैक्चरिंग हमारा खुद का है, वो हमारी मोनोपोली है। एचडी मॉडल मार्केट में किसी के पास भी अवेलेबल नहीं है।
एच डी मॉडल के डोर के ऊपर जो प्रिंट है वो high resolution UV resist print है, जो इससे पहले के कोई भी मॉडल में ऐसा नहीं है। ये मटेरियल बाहर से इंपोर्ट किया जाता है और इसके ऊपर तीन प्रोसेस के बाद सबसे पहले इसके ऊपर हाई रेजोल्यूशन का प्रोसेस होता है, उसके बाद उसके ऊपर यूवी रेजिस्ट का प्रोसेस होता है और लास्ट में उसके ऊपर लेमिनेशन प्रोसेस होता है। एच डी मॉडल का होपर सराउंडिंग एरिया और फ्लोर कंटेनर का बेस एरिया दोनों एस एस में आता है, इसीलिए इसका प्राइस भी बाकी तीनों मॉडल से ज़्यादा है। जैसे हमने पहले भी बताया था कि ये सभी मॉडल में डिफरेंस है उसके आउटर और इंटरनल कैबिनेट स्ट्रक्चर का। बाकी सब इंटरनल मतलब मैकेनिकल जो पार्ट है या उसका प्रोडक्शन या इलेक्ट्रिक मोटर या एसेसरीज, उसमें कोई फ़र्क नहीं है।
स्टोनलेस डोमेस्टिक flourmill चालू करने से पहले आप जाली सिलेक्ट कर लीजिए कि आपको कितना बारीक ग्राइंड करना है। जाली के ऊपर नंबर दिया गया है, जिसे पता चलता है कि कौन से नंबर की जाली से कितना बारीक मिलता है। कौन से मटेरियल के लिए कौन सा जाली यूज़ होगा उसकी सारी इन्फॉर्मेशन machine के ऊपर और बुकलेट में दी गई है। machine का डोर ओपन कीजिए। अब नॉब ओपन करके चैम्बर खोल दीजिए। चैम्बर के अंदर जाली का स्लॉट दिया गया है, उसके अंदर जाली को लगाइए। जाली सेट होने के बाद ही चैम्बर का डोर और नॉब बंद करें। फ्लोर कंटेनर और माइक्रोफाइन क्लॉथ को अच्छी तरह से लगाए जिससे आटा बाहर ना आए। machine का डोर बंद कर दें। अभी machine ग्राइंडिंग के लिए रेडी है। केबल को प्लग में लगाइए और स्विच ऑन करें। यहाँ पर मोड टू रखेंगे क्योंकि हम गेहूं ग्राइंड कर रहे हैं। कौन से मटेरियल के लिए कौन सा मोड सेट करना है उसकी इन्फॉर्मेशन machine के ऊपर और बुकलेट में दी गई है। ये ऑटोमेटिक machine है, इसीलिए होपर में अनाज डालने के बाद machine स्टार्ट हो जाएगा। ढक्कन बंद करने से पहले केबल को ग्रू में रखें। ग्राइंडिंग होने के बाद मोटर ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा और एक सायरन बजेगा। machine का डोर ओपन करें और फ्लोर कंटेनर में देखें आपको जैसा आटा चाहिए था वैसा आटा रेडी है।
machine को साफ़ करना बहुत ही आसान है। चैम्बर का नॉब खोल के उसका डोर ओपन करें। जाली को चैम्बर में से निकाल लें और चैम्बर को क्लीनिंग ब्रश से साफ़ करें। जाली को क्लीनिंग ब्रश से और सूखे कपड़े से ही साफ़ करें। ध्यान रखें, जाली को गीले कपड़े या पानी से साफ़ ना करें। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हो और हमारी वेबसाइट विज़िट कर सकते हो, जो डिस्क्रिप्शन में नीचे दी हुई है। धन्यवाद।